नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, हम काव्य गुण का अध्ययन कर रहे हैं। काव्य गुण, काव्य शोभाया करतारो धर्म गुण, आचार्य वामन की परिभाषा ये आपको पहले मैंने बता दी थी दो वीडियो में। रस का उत्कर्ष करने वाली बातों को गुण कहते हैं, ये मैंने बता दिया था आपको। गुण के तीन भेद है, प्रसाद, ओज और माधुर्य। पूर्व जो अपनी कक्षाएं चली, पूर्व जो वीडियो थे, उसमें हमने प्रसाद और ओज गुण का अध्ययन कर लिया। अब इसका एक भेद और बचा है, माधुर्य गुण। माधुर्य गुण का आज हम अध्ययन करेंगे। माधुर्य का अर्थ है मिठास, श्रुति सुखदता, समास रहितता, आर्द्रता, चित्त को द्रवित करने की विशेषता, भावमयता, आह्लादकता आदि। ये माधुर्य के अर्थ है। दोबारा फिर बोल देता हूँ मैं। माधुर्य का अर्थ है मिठास, श्रुति सुखदता, समास रहितता, आर्द्रता, चित्त को द्रवित करने की विशेषता, भावमयता, आह्लादकता आदि ये विशेषताएं हैं। अब प्यारे विद्यार्थियों, माधुर्य काव्य का वह गुण है जो चित्त को पिघलाकर उसे आह्लादित बना देता है। माधुर्य युक्त रचना को पढ़ने से मन में एक आह्लाद उत्पन्न होता है जो मन को पिघला देता है। प्यारे विद्यार्थियों, इसकी परिभाषा मैं बोलता हूँ। अंतःकरण को आनंद उल्लास से द्रवित करने वाली कोमल मधुर वर्णों से युक्त रचना माधुर्य गुण से संपन्न होती है, वही माधुर्य गुण है। प्यारे विद्यार्थियों, फिर एक बार मैं इसकी परिभाषा बोल देता हूँ मैं। जिस रचना को पढ़कर या सुनकर हृदय में द्रुति उत्पन्न हो उसे माधुर्य गुण कहते हैं। द्रुति का अर्थ होता है पिघलना या द्रवित होना, यानी जिस रचना को पढ़ने से या सुनने से हृदय में द्रुति उत्पन्न हो जाए, यानी हृदय पिघल जाए, हृदय द्रवित हो जाए, आनंद उल्लास से द्रवित हो जाए, वही माधुर्य गुण है। तो इसकी ये दोनों परिभाषाएं हैं। दोबारा फिर बोल देता हूँ मैं। परिभाषा नंबर एक, अंतःकरण को आनंद उल्लास से द्रवित करने वाली कोमल मधुर वर्णों से युक्त रचना माधुर्य गुण से संपन्न होती है। नंबर एक। नंबर दो, जिस रचना को पढ़कर या सुनकर हृदय में द्रुति उत्पन्न हो उसे माधुर्य गुण कहते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, ये माधुर्य गुण की परिभाषा हो गई। अब माधुर्य गुण के व्यंजक या उसकी विशेषता। विशेषता तो आपको समझनी समझनी है, इसको याद करनी है, तभी आप इसका आंसर दे पाओगे परीक्षा में।
नंबर एक, सभी वर्गाक्षर यानी जो स्पर्श व्यंजन है उसमें स्पर्श व्यंजन में ट वर्ग को छोड़कर बाकी जो क वर्ग, च वर्ग, त वर्ग और जो प वर्ग है वो सब माधुर्य गुण के व्यंजक है, उसमें माधुर्य गुण का प्रयोग होता है। केवल ट है, डेड है और जो झा है उसको छोड़कर इनमें माधुर्य गुण का प्रयोग नहीं होता। दूसरी इसकी विशेषता है संयुक्त अक्षर का प्राय अभाव। जबकि जब हमने कल ओज गुण का अध्ययन किया था तो ओज गुण में संयुक्त अक्षरों का आधिक्य होता है, उसमें अधिकता होती है। इसमें माधुर्य में प्राय इसका अभाव रहता है। और यदि संयुक्त अक्षर का प्रयोग माधुर्य गुण में होता भी है तो पंचमाक्षर के या अनुस्वार के साथ ही होता है, जैसे अंग, नंदन, चुंबन, संशय आदि शब्द। तीसरी इसकी विशेषता है लघु, रे और अण का प्रयोग होता है इसमें, जैसे रवि, परिणत आदि। इसकी अगली विशेषता है समास का अभाव या समास की अल्पता, यानी इसमें समास या तो बहुत कम होता है या नहीं होता है, जबकि ओज गुण में समास का बाहुल्य होता है। यह मैंने कल बताया था आपको, जब ओज गुण पढ़ रहे थे अपन बताया था कि ओज गुण में समास का बाहुल्य होता है, संयुक्त अक्षरों का आधिक्य होता है, ट वर्ग का उसमें प्रयोग होता है, जबकि इसके विपरीत है माधुर्य में। ओज में समास का बाहुल्य है तो इसमें समास की अल्पता है। ओज में संयुक्त अक्षरों का आधिक्य है तो इसमें प्राय इसका अभाव है, न के बराबर है। ओज गुण में ट वर्ग का प्रयोग होता है तो इसमें ट वर्ग का प्रयोग नहीं होता है, होता भी है तो प्राय लगभग अभाव ही रहता है उसका। तो प्यारे विद्यार्थियों, अब मैं इसका उदाहरण बोलता हूँ एक। वरदे वीणा वादनी वरदे, नवगति नवलय ताल छंद नव, नवल कंठ नव जलद मंद्र रव, नव नभ के नव व्यग वंद वृंद को नव पर नव स्वर दे। ये प्यारे विद्यार्थियों, आपने ये प्रार्थना रूपी दोहा ही है। इस दोहे को जो ही सुना, जो ही आपने इसको पढ़ा तो मन में एक आह्लाद सा उत्पन्न हुआ, मन में आनंद और जो उल्लास है वो द्रवित सा हुआ, क्योंकि इसके कोमल और मधुर वर्ण थे, इस कारण इसमें माधुर्य गुण का प्रयोग हुआ है। दूसरा उदाहरण बोलता हूँ। मंद मंद मुरली बजावत अधर धरे, मंद मंद निक्षो मुकुंद मधु बन थे। इसमें भी वही है, माधुर्य गुण है। तो प्यारे विद्यार्थियों, अपने तीनों गुणों का अध्ययन कर लिया है, ओज, प्रसाद और माधुर्य का। इसके बाद हम अगले बिंदु काव्य दोष उसका अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।